नमस्कार दोस्तों आईए आज मैं आपको धनिया और पुदेने की चटनी बनाना सिखाती हूँ इसके लिए हमें चाहिए पुदेना कटा हुआ दो के काटा गया है धनिया दो कर काटा है लहसंग धरे मिर्च एक आम दो के छीला है और काट लिया है और नमक और शर्षोते यह हम कच्चा नहीं डाले में तो आईए अब इन सबको मैं जार में डाल देखिए मैंने सबकुछ जार में डाल दिया है अब मैं इसमें एक चम्मच नमक डालूँगी यह देखिए दोस्तों बाद में हम नमक चक लेंगे और बिल्कुल थोड़ा सा पानी बस अब हम इसको पीस लेतें आईए देखें हमारा चकने पीस गया है अब हम किसी बरतन में इसे डाल लेतें कि अगर में बाद मैंने इसमें कम पाइं डाला था तो यह गाढ़ा गाढ़ा है बरना यह बिल्कुल पानी जासा होता है इस टायम हम नमक चेक करेंगे अगर नमक कम होगा तो हम और डाल लें आये तो अब इसमें मैं सरसो तेल डालते हूं करें इस चम्मत से मैं एक चम्मत सर्चो तेल डालों गहीं यह देखी दोस्तों यह देखी इक चमच जो बस दोस्तों इसमें पका पे मटड़ालियेगा तेल इसमें कच्छा ही सरसोतेल डालियेगा और फिर देखिए इसका स्वात हमारी तरफ प्याज नहीं डाला जाता ड़िए प्याज के बदले लहसं डाला जाता है और बनाया जाता है धनिया पुदीने की चट्ने आप धनिया के भी खाली बना सकते हो खाली पुदीने और आम की भी ह मैं दोनों का मिक्स करके बना रही हूं और दोस्तों जब आम का मौसम ना हूँ तो मैं आम की जगह हाम का शाड डालते हूं तो बनाती देखिए मेहं पीस गया बिल्कुल पानी मट डालिएगा कम डालिएगा तब यह गाढ़ा होगा और आप अपने बर्तन में डालेंगे तो और फिर मुझे बताईए कि यह चट्नी आपको कैसा लगा जब आम का सिजन ना हो कच्छे आम का तो आप आम का अचार भी काल सकते हैं आप बना के दीखिएगा दोस्तों उस आम की चट्नी का स्वाध ही कुछ अलग होगा जब आम ना हो उपलव तो बनाईएगा जरूर औ यहां कैसी बनी और ताकि मैं आगे और भी वीडियो बनाऊ दन्यवाद दोस्तों